शहिदों की जो कताएं सामने आ रही हैं बेहद भाव कर देने वाली हैं अपने अधिनस्त ट्राइवर के अचानक छुट्टी चले जाने पर मुगा के जैमल सिंग ने खुद बटालियन की बस ट्राइव करने का फैसला किया था 27 जन्वरी को ही जैमल सिंग अपनी पत्नी तथा इगलोते बेटे के साथ चुट्टियां बिता कर इस वादे से वापस बटालियन लोटे थे इवे 28 फरवरी को दोबार आकर उसका एडमिशन शहर के नए स्कूल में कराएंगे जैमल ने जालंदर में पंचकुला घर शिप्ट करने का फैसला भी लिया था लेकिन वे शहीद हो गए इधर शहीद की पिता ने यह कहा कि गोरव दिलाकर अमर हो गया बेटा मैं जब भी मनिंदर से शादी की बात करता तो वह नकार देता वह मुझे एक अपसर का पिता कैलवाना चाहता था लेकिन आज देश में जान निचवर कर उसने मुझे शहीद का पिता होने का गोरव दिलाकर खुद अमर हो गया आसो भरी आँखो और रूंदे गले से ये शब्द पुल्वामा आतंग की हमले में शहीद हुए पंजाब के गुर्दासपुर के कस्पा दीना नगर के जवान मनिंदर के पिता सत्पाल सिंग ने कहे हैं सत्पाल सिंग पंजाब रोडवेच से सेवा निवरत हैं इधर करन्याटक में माडिया जिले के गुड़नेरे गाउं के जवान एच गुरू ने आतंकी हमले के कुछ गंटे पहले ही अपने घर पर फोन किया था उनकी पत्नी कलावती कहती है मुझे उनसे फोन पर बात कर लेने चाहिए थी सुबह ही फोन किया था लेकिन मैं बात नहीं कर पाई मैं तो उजड़ ही गई गुरु हाली में चुटी से लोटे थे पश्चिमे बंगाल के गाउं चकाशी राज बंग शिपरा में जवान बबलु संत्रा की पत्नी और माविलाब कर रही ही लेकिन उनका भांचा रगुविर मंडल कहते हैं हम चाहते हैं कि मामा और उनके साथ शहीद हुए लोगों का बतला लिया जाए इस कायरता पूर्ण हमले के बिच्छी जो लोग है उन्हें ऐसा सबक सिकाया जाए ताकि वे भूल ना सकें इधर यही आकरोश तीस वर्षी विजय कुमार मोर के गाउं गुदेवरिया के जैदेव चपिया का है वे अपने परिवार के साथ चुटी बिता कर नो फरवरी को ही जम्मू से निकले थे उनके परिवार में ड़़ साल का बच्चा है ने क्टी जल्दी जल्दी पाकिस्तान को मूदोर जाब देना चाहिए इतनी कड़ी कारवाही होना चाहिए कि पाकिस्तान हमारी चेतर में गुद कर हमारे जमानों को मारने के करने हमाकत ना करे।